नमस्कार, मैं सुमंत कश्यप, ASTRO-VASTU कंसल्टेंट, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम प्रश्न कुंडली के माध्यम से हेल्थ प्रॉब्लम को समझेंगे। 18 तारीख को मैं ये प्रश्न कुंडली देख रहा था दस बज के उनसठ मिनट पे। इन्होंने होरारी नंबर मुझे दिया था चालीस फोर जीरो। जो होररी नंबर है, जो केपी का कॉन्सेप्ट है, कृष्णमूर्ति जी का ऐसा मानना था, उस आधार पर उन्होंने होररी कुंडली केपी में बोलते हैं, वैदिक में प्रश्न कुंडली बोलते हैं। तो उनका ये कॉन्सेप्ट था कि जब कोई जातक आपके पास आता है तो उसकी ग्रह दशाएं उससे लेकर आती हैं, और यदि उसके पास जन्म कुंडली नहीं है या कोई वैसा प्रश्न जिसका उत्तर कुंडली से देने की बजाय प्रश्न कुंडली ज़्यादा सटीकता से काम करे, तो इस स्थिति में उससे एक से लेकर दो सौ उनचास के बीच का नंबर लिया जाता है। और नंबर भी उसके बारे में बताते हैं, उसकी समस्या को बताते हैं। जैसे क्लाइंट लेडीज़ हैं, इन्होंने मुझे चालीस नंबर दिया, फोर ज़ीरो, ये राहु का नंबर है। कहीं ना कहीं जैसे ही उन्होंने नंबर बताया, पता चल गया कि कुछ न कुछ राहु ज़रूर गड़बड़ कर रहा है इनके लिए। आइए देखते हैं। जब आप होररी नंबर देते हैं तो इस स्थिति में हमें केपी कुंडली को देखना होता है। केपी कुंडली में लग्न में ही राहु बैठा हुआ है, बीमारी से संबंधित प्रश्न है। चंद्रमा छठे भाव में, चंद्रमा प्रश्न की प्रकृति को बताता है। तो कुल मिलाकर प्रश्न भी ऑथेंटिक है, राहु भी इन्हें प्रभावित कर रहा है। आइए हम आगे बढ़ें। इसके पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं। 22 अक्टूबर से हमारा Predictive Astrology का वर्कशॉप शुरू हो रहा है, जिसमें बेस केपी का रहेगा, यानी केपी जो एस्ट्रोलॉजी है वही मैं आपको पढ़ाऊंगा। लेकिन साथ ही मैंने ज्योतिष की कुछ और पद्धतियों के वैसे अनुभूत सूत्रों को लिया है, ज्योतिषीय नियम को लिया है, जिसका अध्ययन करने के बाद आपकी प्रेडिक्टिव स्किल काफ़ी बढ़ जाएगी, काफ़ी अच्छा हो जाएगा। और साथ ही साथ जो योग हैं, जैसे एज फॉर एग्जांपल यहाँ मैं आपको बता दूं, जो अभी आप देख रहे हैं इस केपी चार्ट में, मान लेते हैं लग्न कुंडली है, सपोज कीजिए, तो सूर्य और बुध का योग बुधादित्य योग काफ़ी धन देने वाला योग कहा गया है। लेकिन क्या ऐसा सबके लिए होता है? तो इस वैदिक के जो योग हैं इसको हम कैसे केपी में यूज़ करेंगे और किस प्रकार से हम समझेंगे, इंटरप्रेट करेंगे, ये सब हम आपको बताएंगे। इसमें जैमिनी ज्योतिष के भी कुछ सूत्र मिलेंगे जिसका हम प्रयोग वैवाहिक जीवन और शादी में करते हैं। और भी ज्योतिष की ब्रांचेज हैं और बहुत ही अनुभूत सूत्र जो मैंने जनरली कोर्स कंटेंट में नहीं लिखता हूँ, क्योंकि सब बातें वहाँ लिखना पॉसिबल भी नहीं है। आप मेरे वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि उस Predictive Astrology Workshop को करने के बाद प्रेडिक्शन आप अच्छे से कर पाएंगे। और सबसे बड़ी बात होती है रेमेडीज़। जैसे प्रश्न कुंडली मेरे पास आई है तो क्लाइंट को बीमारी पता है, उनको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, उनको रेमेडीज़ चाहिए। उनका यही क्वेश्चन था कि मेरे पास कुंडली नहीं है, हार्ट रिलेटेड मुझे प्रॉब्लम है, डॉक्टर ने बोला है कि हार्ट की प्रॉब्लम है, दवा खाइए, तो क्या कुछ उपाय बताइए कैसे ठीक हो। सीधी सी बात है, मैं आपको रेमेडीज़ भी बताऊंगा मैंने क्या बताया, लेकिन कॉन्सेप्ट के लिए आपको कहीं ना कहीं एस्ट्रोलॉजी कोर्स करनी पड़ेगी। मैं प्रेडिक्टिव और उसके साथ ही रेमेडीज़ आप कैसे बनाएंगे, क्या कॉन्सेप्ट होगा, उस पर काम करता हूँ। कोर्स तीन से चार महीने चलेगा, चार महीने का प्रैक्टिस सपोर्ट मिलेगा। आप जब चाहें ज्वाइन कर सकते हैं। क्लास जूम ऐप पर होगा और इसकी रिकॉर्डिंग भी आपको मिलेगी, जिससे आप जब चाहें जितनी बार देख सकते हैं। विशेष जानकारी के लिए आप मेरे WhatsApp number double nine five times five seven nine two पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब फिर से हम आते हैं कुंडली की विषय वस्तु पे। राहु लग्न में ही मौजूद है, कहीं ना कहीं राहु भ्रम भी देता है, भ्रम वाली स्थिति भी रहेगी। और चंद्रमा छठे भाव में आ गया तो ये भी बीमारी को रिप्रेजेंट कर दिया। चंद्रमा से हम प्रश्न की प्रकृति देखते हैं, जिसमें ये भी एक नियम है कि चंद्रमा जिस भाव में हो तो पता चल जाएगा कि हाँ उससे संबंधित समस्या दे रहा है। सॉरी, ये चार्ट रोटेट हो गया, वन मिनट, एक मिनट, कहाँ गया, हाँ ऐसे था चार्ट। चंद्रमा छठे भाव में यानी बीमारी से संबंधित, तो हम प्रश्न की ऑथेंटिसिटी चेक कर लेते हैं। आइए, जब हेल्थ का इनका इशू है तो सबसे पहले हम लग्न के सबलॉर्ड को चेक करेंगे। गुरु, गुरु क्या दे रहा है। गुरु को जब आप देखना चाहेंगे तो गुरु देखिए चौथे का सिग्निफिकेटर बना हुआ है लेवल वन पे। चौथा भाव स्वास्थ्य के लिए निगेटिव कॉम्बिनेशन देता है, साथ ही साथ आठवें का भी है, थर्ड लेवल पे वन और सिक्स का भी है, यानी बीमारी को पूरी तरह से बता रहा है तीनों लेवल पे। और चौथे लेवल पे आठ और ग्यारह है, यानी कुल मिलाकर जो लग्नेश है, लग्न का सब लॉर्ड, सॉरी लग्नेश नहीं, लग्न का सब लॉर्ड, वह इनके लिए सही नहीं है। और महादशा भी इनकी गुरु की ही चल रही है। दशा देख लीजिए, प्रश्न कुंडली की बात कर रहा हूँ। प्रश्न कुंडली में महादशा गुरु की, अंतर्दशा सूर्य की और प्रत्यंतर दशा राहु का है आठ नवंबर दो हज़ार बीस तक।
लग्न का सब लॉर्ड हमने देख लिया। साथ ही साथ आप इस टेबल में जब आएंगे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि गुरु पहले का भी सब लॉर्ड है, पांचवें का भी है, छठे का भी है, सातवें का भी है, नौवें का भी है और बारहवें का भी है। तो जब हेल्थ की बात करें तो ये सही है, पांचवें में गुरु आया ये भी सही है, सातवें में आया ये भी सही है, नौवें में आया ये भी सही है, लेकिन गुरु का छः और बारह में आना हेल्थ के लिए सही नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर हम देखें तो चार बार पॉजिटिव रूप में आया, एक पाँच सात नौ, और दो बार निगेटिव रूप में आया सिक्स और ट्वेल्व। तो कुल मिलाकर हेल्थ की प्रॉब्लम से प्रॉब्लम तो होगा, आना है, चूँकि छः बीमारी बारह हॉस्पिटल, बीमारी और हॉस्पिटल के चक्कर लगेंगे, तो कुल मिलाकर ये समस्या तो दे रहा है। और साथ ही साथ आठवें भाव का राशि भी गुरु का है, तो कहीं ना कहीं आठवें से भी इसका कनेक्शन बन रहा है, तो ये प्रॉब्लम देगा। दूसरी बात आप देखेंगे तो जो गुरु का नक्षत्र है शुक्र, ये शुक्र आठवें का भी नक्षत्र बना हुआ है। गुरु का नक्षत्र शुक्र, ये आठवें भाव जो टेंशन का है इसका नक्षत्र बना हुआ है। तो कुल मिलाकर गुरु जो लग्न का सब लॉर्ड है, इसका संबंध छः आठ और बारह से बन जा रहा है। बारहवें का भी जब आप देखेंगे तो शुक्र ही है और छठे का राशि स्वामी भी शुक्र है। तो कुल मिलाकर बीमारी इनको होगी, परेशान करेगी, लेकिन साथ ही साथ जो गुरु आ रहा है पाँचवें में, सातवें में और नौवें में, ये हेल्थ के लिए पॉजिटिव भाव हैं जो इनको मदद करेंगे रिकवर होने में। यदि ग्यारहवें से भी गुरु का संबंध बन जाता, वैसे आप देखिए बन भी रहा है राशि के रूप में, लेकिन यदि नक्षत्र और सबलॉर्ड लेवल पे बनता तो और ही वो पावरफुल हो जाता और इनके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति होती। तो कुल मिलाकर यहाँ पे कंफर्म हो गया है कि इनको हेल्थ का प्रॉब्लम रहेगा। राहु की क्या भूमिका है? राहु से मैंने क्यों कनेक्ट किया? राहु पहले भाव में है, बैठा हुआ है और साथ ही आठवें का सब लॉर्ड भी है। उसके बाद जब आप देखेंगे तो राहु का जो सिग्निफिकेशन है, यानी रिजल्ट देना वन फोर सिक्स प्लेनेट लेवल पे, तो कहीं ना कहीं ये भी इनके लिए प्रॉब्लमेटिक है। राहु लग्न में बैठा है तो इस स्थिति में यह बीमारी में भ्रम की स्थिति देगा। कई बार डॉक्टर सही से डायग्नोस ही नहीं कर पाएंगे। और बारह नंबर भी इसके नक्षत्र लेवल पे, आठ नंबर सब लॉर्ड लेवल पे है, यानी एक छः आठ बारह, एक चार छः आठ बारह, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ज़्यादा देगा। लेकिन एक बार नक्षत्र लेवल पे ग्यारह आ गया है तो थोड़ा सा बचाव भी होगा, यानी सेवन और इलेवन हेल्थ के लिए अच्छे कॉम्बिनेशन भी हैं, बच जाएंगे। बच जाएंगे सेंस कि मतलब ऐसा कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है, हार्ट की प्रॉब्लम अभी शुरुआती स्टेज में है तो दवा तो चलाना ही होगा।
अब इनका जो कहना था कि क्या करूँ, क्या रेमेडी है, बताइए। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो महादशा गुरु की चल रही है, प्रॉब्लम यही है। दूसरा प्रॉब्लम राहु का है, लग्न में बैठा हुआ है, ये समस्या दे रहा है। और साथ ही साथ हार्ट का कारक सूर्य है, लेकिन सूर्य में आप देखेंगे तो two five seven eleven five सही है, फोर और ट्वेल्व ही निगेटिव है। तो थोड़ा सा हम सूर्य की रेमेडी बताएंगे चूँकि कारक ग्रह है, और गुरु की रेमेडी बताएंगे। दूसरी बात मैं यहाँ आपको बताऊँ, राहु लग्न में बैठकर फोर सिक्स एट ट्वेल्व देने के कारण मैंने इनसे कहा आप अपने घर का फ़ोटो भेजिए। इन्होंने फ़ोटो भेजा, मैंने चेक किया, निगेटिव एनर्जी काफ़ी ज़्यादा है। यानी प्रश्न कुंडली से ही मैंने वास्तु को कनेक्ट किया, निगेटिव एनर्जी को चेक किया, उसे दूर करने के इनको कुछ उपाय भी बताए, और साथ ही साथ कलर कॉम्बिनेशन भी सही नहीं थे, तो चूँकि अभी बदलना संभव नहीं है, मैं बोला आप बाद में कर लीजिएगा, लेकिन निगेटिविटी को दूर करने का मैंने रेमेडी बताया। साथ ही इनको राहु ग्रह के बीज मंत्र को पढ़ने के लिए बताया, और गुरु ग्रह के लिए गुरु का कवच जो मंत्रों से सिद्ध किया गया हो, या आप गुरु के भी बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं, दोनों करें और इसका लाभ उठाएं। दो दिन बाद यानी 20 तारीख को उनका मैसेज आया कि पॉजिटिव फील कर रहे हैं। ध्यान से समझिएगा, पॉजिटिव फील कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि दो दिन मंत्र आप जाप किए और बीमारी सही हो गई। जो बीमारी हो गई उससे तो दवा लेना होगा, लेकिन जो पहले टेंशन ज़्यादा था बीमारी को लेके, एक अनजाना डर बना हुआ था, वह इस निगेटिविटी को दूर करने वाले रेमेडी करने के बाद और राहु का मंत्र जप करने के बाद, मैंने यहाँ रेमेडी सेक्शन था तो इसलिए आपको बता दिया कि गुरु का कवच और गुरु का मंत्र जप दोनों लाभ देगा, लेकिन मैंने इनको गुरु का कवच ही बताया है। तो इन्होंने दो दिन कौन सी रेमेडी की, निगेटिव एनर्जी को दूर करने वाला जो रेमेडी बताया था वो, और दूसरा राहु के बीज मंत्र का जप, यानी 48 घंटे के बाद इनको काफ़ी अच्छा पॉजिटिव फील हो रहा है। दूसरा, ये प्रॉब्लम चूँकि प्रत्यंतर दशा में राहु है 8 नवंबर तक, तो ये प्रत्यंतर यानी 8 नवंबर तक थोड़ा सा इनको परेशान रखेगा। उसके बाद गुरु आ जा रहा है। गुरु और सूर्य नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं, दवा के और स्वास्थ्य के कारक हैं। तो जैसे ही गुरु प्रत्यंतर में आएगा इनको अच्छा डॉक्टर मिल जाएगा, या वही डॉक्टर, चूँकि एमडी डॉक्टर से इलाज करवा रहे हैं, दवा कुछ चेंज करेंगे जिससे इनको बेनिफिट मिल जाएगी।
यानी प्रश्न कुंडली के द्वारा भी आप रेमेडी डिज़ाइन कर सकते हैं, अपने क्लाइंट को बता सकते हैं और उसका लाभ ले सकते हैं। यदि आप सीखना चाहते हैं, मेरे Predictive Astrology Workshop में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। विशेष जानकारी के लिए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करें। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस।